नमस्कार बच्चों आज हम कक्षा बार्वी का अध्याय तीन आफ व्यू हुपड़ेंगे जिसे हम अंग्रेजी में मेट्रिस भी कहते हैं यह हमारा तीसरा भाग है तो आईए देखें पिछले सत्र में हमने क्या देखा पिछले सत्र में हमने अव्यू हो की समानता अव्यू हो पर कुछ संक्रियाएं भी देखी तो हम इस सत्र में क्या पढ़ेंगे इस सत्र में हम अव्यू हो का गुडण जो की एक और संक्रिया है अव्यू हो के गुडण के गुडण धर्म और इन पे अधारत प्रश्न भी करें तो आईए देखें परिभाशा क्या है अव्यूहों के गुणन की जिसे हम अंग्रेजी में multiplication of matrices भी कहते हैं अब परिभाशा क्या कहती है हमें दो अव्यूह A तथा B का गुणन फल किस प्रकार परिभाशित है यदि A में स्थम्बों की संख्या और B में पंक्तियों की संख्या समान होनी चाहिए ध्यान रखें ये दो चीजें होनी अनिवार रहे हैं क्यों अगर ये नहीं होंगी तो हमारा जो गुणन फल है वैपरिभाशित नहीं होगा आके दिखेंगे इसके अतिरिक्त गुणनफल आव्यू के अव्यवों को प्राप्त करने के लिए हम क्या करेंगे A की पंक्तियों तथा B के स्थम्मों को लेकर अव्यवों के क्रम नुसर हमने गुणन करेंगे और तदों प्रांथ इन सब गुड़न फलों का हम योग फल ग्यात करेंगे उधारन भी लेंगे दूसरे शब्दों में हम और क्या कह सकते हैं इसे आव्यूह C A अगर हमारा एक आव्यू है B आव्यू है तो हमारा जो गुड़न फल निकलेगा वह भी एक आव्यू ही होगा तो उसे हमने नाम दिया है C तो आव्यू C के अगर हमें I के वे अव्यूव निकालना है यानि C I के निकालना है उसको प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना होगा A की आयत पंक्ती और B के के त स्थम को लेंगे और फिर से अव्यूव के क्रमूनसार हम उने गुणन करेंगे और गुणनफलों को हम योग करेंगे तो आईए एक उधारन ले और इसको और भेतर समझे उधारन में हमें दो अव्यू दिये हुए हैं और हमें इन दोनों आव्यों का गुणनफल ग्याद करना है, यानि मान ग्याद करना है। तो सबसे पहले इन्हें हम नाम आंकित कर देते हैं, यह मेरा आव्यू A और यह है आव्यू B. क्या बताया था आपको? तो A आव्यू के स्थम्बो की संख्या और B आव्यू की पंक्तियों की संख्या बराबर होनी चाहिए। देखेंगे, A आव्यू दो बाए दो कोटी का है और B आव्यू दो बाए तीन कोटी का है। स्थम्बो की संख्या और पंक्तियों की संख्या बराबर है। इसका मतलब A B परिभाशित है यानि उनका गुणनफल परिभाशित है अब अगर परिभाशित है तो हमारा जो गुणनफल है वे भी आव्यू होगा और वे समानिता किस रूप में होगा देख सकते हैं इस प्रकार होगा उसकी कोटी कितनी होगी उसके कोटी 2 बाई 3 की होगी याद करने के लिए बड़ा असान है दो और दो तो बराबर है तो यानि A के जो पंक्तियों की संख्या है और B की जो स्थम्बों की संख्या है उससे हमारी गुणनफल के अव्यू की कोटी बन जाएगी दो बाई तीन अब देखते हैं कि इनके जो अव्यव हैं वो कैसे हम निकालेंगे तो सबसे पहले आईए देखें भेला अव्यव C11 यानी C11 कैसे देखेंगे इस चित्र में आप देख सकते हैं हमें क्या निकालना है C11 जहां I का मान एक और J का मान एक तो पंक्ती हमारी पहली और जो मारा स्थाम है वह भी पहला पर हम कैसे मान निकालेंगे इसका हम पहली पंक्ती लेंगे पहले आव्यू A का आप देख सकते हैं इस चित्र में और पहला स्थम लेंगे दूसरे आव्यू का जो की है B इस चित्र में आप देख सकते हैं ये अब हमने क्या पता था? क्या पढ़ा था परिभाशा में? कि हम क्रमन उसार जो अव्यव हैं उनको गुणा करेंगे तो क्या करेंगे? एक को माइनस एक से गुणा और दो को पांच से गुणा देख सकते हैं किया हुआ है और फिर इनहीं गुणनफलों को हम योग करेंगे यानि जमा करेंगे एक गुणा में माइनस एक दो गुणा में पाँच और दोनों गुणनफलों को हमने जमा कर दिया जमा करने पर जो संख्या आईगी वे हमारा अव्यव होगा कौन से स्थान पर पहली पंक्ती और पहले स्थम के स्थान पर यानि C1-1 वो दशा रहा होगा हल करने पर आप देख सकते हैं C1-1 का मान क्या आ रहा है यह आप देखेंगे कितना आया माइनस एक जमा में 10 यानि बराबर 9 ठीक आईए एक और अव्यव निकालें इस बार हम कोई और अव्यव निकालते हैं मान लेते हैं अब हम अव्यव निकालेंगे C2-3 देखेंगे अब इसके अंदर क्या लेना है हमें दूसरी पंक्ती पहले अव्यव की दूसरी पंक्ती पहले अव्यॵ की A और तीसरा स्थम दूसरे अव्यॵ B का ठीक चित्र में देख सकते हैं ये हमारा दूसरी पंक्ती और ये हमारी तीसरा स्थम ठीक वैसे ही क्रमा नूसर हम इसे क्या करेंगे सारे अव्यवों को गुणा करेंगे माइनस एक का दो से गुणा और शूने का शूने से गुणा गुणन फलों को फिर हम जमा करेंगे योग करने पर उत्तर आप देख सकते हैं हमारे पास आया माइनस दू ठीक इसी प्रकार हम बाकी के अव्यव भी गुडन फल जो हमारा अव्यू है उसके निकाल लेंगे तो वै क्या निकले आईए देखें बाकी के अव्यव आप देख सकते हैं वै क्या है 9 और माइनस 2 तो देख लिया था बाकी के हैं 2, 2, 1 और 0 अपने ही स्थार पर ठीक आईए अब आगे देखें ध्यान देंगे स्टिप्णी में सबसे पहला बिंदू यदि A भी परिभाशित है तो ये आव्यशक नहीं कि B अभी परिभाशित हो उधारन आपके सामने हैं हमारे पस दो अव्यू हैं अव्यू A और अव्यू B A और B यानि अगर हम देखें A B क्या हम इसका गुणन फल निकाल सकते हैं बिल्कुल निकाल सकते हैं ये हमारा परिभाशित है कैसे कोटी लिखते हैं A हमारा दो बाए दो कोटी का और B हमारा दो बाए तीन कोटी का A के स्थम्भों की संख्या और B के पंक्तियों की संख्या बराबर है तो A B हमारा परिभाशित है परन्तु ध्यान देंगे B A पे क्या b.a परिभाशित है? देख लेते हैं b.k. कोटी क्या है हमारी? 2 x 3 और a.k. कोटी 2 x 2 क्या b.k. स्थम्बो की संख्या और a.k. पंक्तियों की संख्या बराबर है? सपष्टता बराबर नहीं है यानी b.a हमारा परिभाशित नहीं है यही हमारा पहला बिंदू बता रहा है ठीक, आईए बागे बढ़े इस उधारन में आप देखेंगे क्या दिया हुआ है यदि हमारे पास दो आवियों है A और B तो A भी ज्याद करना है हमें यानि दोनों का गुड़न फल निकालना है और क्या हमारा B ये परिभाशित है ये देखकर और अगर परिभाशित है तो हमें ये देखना है क्या A B बराबर है B A के तो आईए देखें सबसे पहले A B और B A की परिभाशिता देखें क्या ये परिभाशित हैं दोनों बिल्कुल परिभाशित हैं आप स्वैमिने देख सकते हैं इनकी कोटियों से, अब A भी निकालेंगे, यह हमारा A आप्वियू, यह हमारा B आप्वियू, ठीक, पहली संख्या क्या निकलेगी? 2 का गुणा माइनस 1 से, 1 का गुणा 1 से, माइनस 3 का गुणा 9 से, तो अब यह क्या निकला? माइनस 2, 1 और माइनस 27, इन सबको जमा कर देंगे, देख सकते हैं, यहां लेख रखा है, और जमा करने पर हमें क्या मिला? इसी प्रकार हम बाकी अव्यव भी निकाल लेंगे और हम क्या पाएंगे माइनस 24, 37 और 16 छी अब देखते हैं B को यानि B का हमें गुड़न करना है A से परिभाशता हमने देख ली यानि वे परिभाशत है B ए निकालने पर उसी प्रकार हमारे अव्यव क्या निकलेंगे माइनस तो जमा आठ क्या बना 6 और ये हम पाएंगे इसके अव्यव 6 माइनस 1 माइनस 39 चार एक माइनस 11 जोला नौ और माइनस 19 हैं ठीक ? दोनों स्पश्चता अपने रिक्षट कर सकते हैं क्या मेरा A B BA के बराबर है? नहीं, हम अव्योहों की सम्मानता देख चुके हैं वे सम्मान यानि बराबर नहीं है यानि स्पश्चता जो A B behavior आ रहा है वे BA के बराबर नहीं है तो ये भी हमें एक खास बिंदू का बोध करा रहा है और वे क्या है, देखेंगे तो में दूसरा बिंदू वे हमें क्या बोध करा रहा है कि आव्यों के गुरन की अकरम बिन्नेमिता हमें बतलाई जा रही है यानि जो हमारे आव्यों है, वे क्या है, non-commutative है यानि अगर मैं A का B से गुणा करूँ और B का A से गुणा करूँ तो यह जरूरी नहीं सदेव बराबर होंगे यह बराबर नहीं भी हो सकते ठीक अब अगला बिंदू देखेंगे यह हमें क्या दर्शा रहा है दो शुन्य तर आव्यों के गुणन फल के रूप में हमें शुन्य आव्यों मिल रहा है यानि अगर हमारे पास दो आव्यों है और परश्ट तहाब देख सकते हैं यह दोनों हमारे शुन्य आव्यों नहीं है और इन दोनों का अगर हम गुणन करें यानि गुणन फल निकालें तो वे एक 0 आवियो निकलेगा आप करके देख सकते हैं अगर हम इन दोनों का क्या निकालें गुणन फल माइनस एक का 0 से गुणा 0 जमा 0 का 0 से गुणा यानि 0 इसी प्रकार बागी अवियव भी आप देख पाएंगे कि आपका 0 ही मिल रहा है ठीक आईए अगे बढ़े आगी हम अवियों के गुणन के कुछ गुण धर्म करेंगे जिसे हम अंग्रेजी में properties of multiplication of matrices भी कहते हैं अब सबसे पहला हमारा गुण धर्म सहचरे नियम यानि associative law अंग्रेजी में जिसे हम कहते हैं अगर हमारे पास किनी तीन आवियों है यानि A, B और C तो हमारा सहचरे नियम क्या बतला रहा है अगर मैं A और B का गुणन करूं और फिर गुणन फल का C से गुणन करूं तो यह किसके बराबर होगा यदि पहले मैं B और C का गुणन निकालूं यानि उन दोनों का गुणन फल और A का इन दोनों के गुणन फल के साथ गुणन करूं तो भै बराबर होगा यानि इसमें जो कोष्टक होते हैं उनकी क्या महता नहीं होती अब अगला हमारा गुण धर्म वित्रण नियम जिसे हम डिस्ट्रिब्यूटिल लॉब ही कहते हैं वह क्या बता रहा है हमारे पास तीन अभ्यूं है A, B और C यानि पहला क्या है B और C को अगर मैं जमा करते हैं पहले और फिर इस योगफल का A को हम गुणा कर रहे हैं इस योगफल के साथ तो वह किसके बराबर होगा A का B के साथ गुणन जमा A का C के साथ गुणन वित्रण कर दिया हमने इसी प्रकार दूसरा भी हमारा गुणधन इसी नियम के अंतरगर यदि अगर हम A और B को जमा कर रहे हैं और फिर इस योगफल को हम C के साथ गुणन कर रहे हैं तो वह किसके बराबर है A और C का गुणन जमा B और C का गुणन ठीक ध्यान रखें जो भी हम गुणन ले रहे हैं वह सारे के सारे परिभाशक ले रहे हैं ठीक आकरी बिंदु यानि हमारा आकरी गुणधर्म गुणन की तत्समक का अस्तित्व यानि existence of multiplicative identity यह क्या बतला रहा है प्रतीक वर्ग आव्यू हम जानते हैं जो हमारा तत्समक है उसके लिए हमें वर्ग आव्यू होना अनिवारे हैं तो प्रतीक वर्ग आव्यू ए के लिए समान कोटी के एक तत्समक आव्यू का अस्तित्व इस प्रकार होता है कि यदि आई ए बराबर है ए आई के और हम जानते हैं आई यानि ये आई ऐसा आव्यू है जिसे हम गुणा करने पर ए के साथ दोनों पक्षों से हमें क्या मिल रहा है ए आव्यू ही मिल रहा है ये सारे गुण धर्म आप सत्यापित कर सकते हैं उधारन लेके यह कार्य मैं आप पे छोड़ती हूँ आईए अब आगे देखें कुछ उधारन कौर करेंगे इस उधारन में हमें दो आव्यू दियों हैं आव्यू A और आव्यू B आव्यू A के अव्यव हैं 1,-1, 2,-1 और B के अव्यव हैं A, 1, B,-1 हमें आव्यू A और B के रूप में एक समीकरन भी दिया हुआ है वह क्या है? A जमा B पून का वर्ग बराबर है A का वर्ग जमा B के वर्ग के हमें क्या ग्याद करना है? हमें A और B का मान ग्याद करना है सबसे पहले हमें ध्यान देंगे क्या दिया हुआ है A और B आप व्यू हमारे पास जो समीकरण है उससे हमागे बढ़ेंगे यह हमारे पास समीकरण दिया हुआ है यानि A जमा B कपून का वर्ग बराबर है A का वर्ग जमा B के वर्ग के इस उल्टे हाथ पे ध्यान देंगे A जमा B के वर को हम इस रूप में व्यक्त कर सकते हैं यानि A जमा B और A जमा B क्योंकि घाथ दो है ठीक A की घाथ दो जमा B की घाथ दो ऐसे ही निकलिया हमने सीधा हाथ वे आगे हमें क्या बतला रहा है ये दो हमारे क्या बन गए अव्यू योगफल भी हमारा आपको पता ही है एक नया अव्यू देता है तो अभी नहें हम क्या करेंगे गुणा करते हैं A का A से A का B से B का A से और फिर B का B से ठीक तो हम क्या पा रही है A का वर्ग जमा B का वर्ग जमा A, B जमा B, A बराबर में A का वर्ग जमा B का वर्ग हल करने पर आप पाएंगे ये क्योंकि यह आँ A का वर्ग और B का वर्ग है तो भेह आगे जाके हमारा घड़ जाएगा questa तो ये क्या बना A, B, जमा B, A बराबर में शूने आव्यू, ठीक इसी को अब हम इस्तमाल करेंगे और अपने A और B का मान निकालेंगे आगे देखेंगे, त्यान देंगे हमें क्या दिया हुआ है A, B जमाब B, A बराबर है किसके? शूने आव्यू के तो यानि हमें क्या निकालना होगा A, B और B, A ठीक, जब आप गुणा करेंगे तो आप देख सकते हैं आप ये पाएंगे और A, B के अव्यूव है A घटा B, 2 2A घटा B और 3 इसी प्रकार B, A के जो अव्यूव है वे क्या पाएंगे आप? A जमादो घटा A घटा 1 B घटा 2 और घटा B जमा में 1 हमें क्या निकालना है? दोनों का योग तो योग निकालेंगे बराबर 0 आप यूव ध्यान देंगे जो 0 आप यूव है वे हमारा 2 बाए 2 कोटी का ही होगा बराबर का है हमारा चिन ये हमारा A, B आप यूव कितनी कोटी का? 2 बाए 2 बी ये आप यूव भी हमारा 2 बाए 2 कोटी का तो ये बराबर जो 0 आप यूव है वे भी आप यू 2 बाए 2 कोटी का ही होगा अब योग निकालेंगे योग निकालने के लिए जो संगद आप यूव है ठीक इसी प्रकार दो में अगर हम जमा करते हैं क्या माइनस ए घटा में एक तो हम पाएंगे क्या दो में से एक गए बच्चे एक और माइनस ए तो ये अव्यव हमें मिल गया इसी प्रकार हम जो अगले अव्यव है वे निकाल सकते हैं वे क्या मिले हमें दो ए घटा में दो चार घटा में बी बराबर में हमें दिया ही है ये है शोने आव्यू अब ये आव्यू और ये आव्यू दोनों बराबर हैं बराबर हैं तो दोनों के जो संगत अव्यव होंगे वे भी बराबर होंगे अवे बराबर हैं तो हमें कुछ समीकरण मिलेंगे अवे क्या है? क्या लिख सकते हैं? देखेंगे आपको स्पष्टत यां दिया हुआ है दो A घटा B जमाद दो किसके बराबर? शूनने के इसी प्रकार एक घटा A बराबर शूनने इससे हम A का मान निकाल सकते हैं इस समीकरण से एक का मान कितना आया? एक ठीक? इसी प्रकार आप देख सकते हैं इस वाले अव्यव को जब हम बराबर रखेंगे शूनने के तो हमें B का मान मिलेगा और वे कितना मिल रहा है? चार ठीक? तो हमें क्या मिला? A का और B कत दोनों का मान मिला A का मान एक और B का मान चार और यह सबी हमारे जो चारों समीकरण मिले हैं वे पून क्या कर रही है? समीकरण को पूरा भी करते हैं ठीक? आईए अब एक और प्रश्न देखें बेचे गए लेखों की संख्या इस छवी में आप देख सकते हैं स्कूल A ने कितने पंखे निर्मित की चालेस स्कूल B ने कितने पंखे निर्मित की पच्चिस और स्कूल C ने कितने पंखे निर्मित की पैंथिस इसी प्रकार चटाईयां स्कूल A ने 50 निर्मित की, स्कूल B ने 40 और स्कूल C ने 50 प्लेट स्कूल A ने 20, स्कूल B ने 30 और स्कूल C ने 40 अब हमें क्या ग्याद करना है? उप्यक लेखों को बेचकर प्रति एक स्कूल द्वारा अलग से एकत्रित जो धन राशी है, वे हमें ग्याद करनी है साथ ही, जो कुल धन राशी हमें प्राप्थ हुई है, ये सारी चीज़ें बेचकर वे भी हमें ग्याद करनी है तो आईए इसका उत्तर देखें ध्यान देंगे कि जैसे कि हमें प्रति एक विध्याले द्वारा एक अत्रित धन राशी प्राप्थ करनी है तो हम इस तालिका को इस रूप में विक्त कर सकते हैं A, B और C, ये क्या है? स्कूलों के नाम हम, ये सारी चीजें जो उन्होंने निर्मित की हैं वे इस आव्यू के रूप में लिख सकते हैं आईए इस आव्यू को पहले नाम आंकित करें ये आव्यू ले लेते हैं, K और ये आव्यू दर्शा रहा है, L ठीक है? देखेंगे चालिस हमारा क्या है? पंकों की संख्या जो की स्कूल A ने निर्मित करी पचास हमारा क्या है? चिटाईयों की संख्या जो स्कूल A ने निर्मित करी और बीस प्लेटों की संख्या जो स्कूल A ने निर्मित करी ठीक? इसी प्रकार जो अलग अलग चीजें निर्मित करी हैं एक एक क्या चीजों की धन राशी यानि मूल ले एक हमारा जो पंखा है वे कितने रूपे का बेचा है 25 एक चटाई 100 रूपे और एक प्लेट 50 रूपे ठीक तो हम क्या करेंगे आईए देखे इस रूप में हमने विक्त किया था अपनी तालिका को यह दर्शा रहा है ध्यान देंगे यह हमारा आव्यू के था और यह हमारा एल हमने किस रूप में से वेक्त किया है गुणा के रूप में तो यानि के गुणा एल अगर हम करें तो हमें उप्यूक्त धनराशी मिलेगी कैसे देखेंगे अगर हम इस आव्यू के को एल से गुणा करते हैं यानि हजार, पचास का सौ से गुणा पर पांच हजार, बीस का पचास से गुणा पर हजार, और ये क्या है, सौ है हमारी कुल राशी स्कूल ए ने जो प्राप्त करी, किसको बेज कर, पंखों को बेज कर, पांच हजार धन राशी प्राप्त करी, चटाईयों को बेज कर, और हजार ह हमारी धनराशी प्राप्त हुई प्लेटों को बेच कर तो कुल राशी स्कूल A ने कितनी प्राप्त करी साथ हजार जमा कर दिया ऐसे ही स्कूल B द्वारा धनराशी प्राप्त हुई हमें वे क्या है छे हजार एक सो पच्चिस और C स्कूल ने कितनी धनराशी प्राप्त करी सा 7,875 रुपए है तो हमें अलग-अलग स्कूलों से जितनी धन राशी हमने एकत्रित की वे हमें मिल गई है स्कूलों A, B और C द्वारा एकत्रित फंड जो है क्रमशह आप देख सकते हमने लिखा हुआ है वे कितना है 7,6125 और 7,875 रुपए हमें और भी क्या चीज निकालनी थ राशी यानि जो हमें इकत्रित हुई है तीनों स्कूलों से तो वे क्या करेंगे अब हम तीनों धन राशी को जमा कर देंगे और जमा करने पर आप पाएंगे हमें क्या मिला 21,000 तो यानि कुल राशी हमें कितनी प्राप्थ हुई 21,000 रुपए ठीए तो बच्चों आज व्यूहों के गुडन, उसके गुण धर्म और उस पर आधारत प्रश्न भी देखे तो आशा करते हैं इस सत्र में आपको आनंद आया होगा, समझ आया होगा, धन्यवाद मुट झाया है